वंदे भारत ट्रेन आज फिर से टूट गई। इस बार भी गौमाता के प्रकोप को निगोड़ी वंदे भारत झेल न पाई। अमृतलाल मतलब कि अमृतकाल की इस सेमी हाई स्पीड ट्रेन को गौमाता के क्रोध की तीव्रता झेलना मुश्किल हो गया। ट्रेन टूटकर ऐसे बिखरी मानो किसी बंदर ने किसी बच्चे का टिफिन छीन कर बिखेर दिया हो। इतना तो किसी छिछोरे आशिक का दिल भी नहीं टूटता होगा जितना ये ट्रेन टूट रही है। प्रधानमंत्री मोदी का ये हसीन सपना बार बार टूट रहा है और लोग मजे ले रहे हैं। लोग कहते हैं कि भ्रष्टाचार के अचार ने वंदे भारत से बंधी चुनावी उम्मीदों में खटास पैदा कर दी है। इस ट्रेन के एक्सीडेंट की आज की तस्वीरों को देखें तो दिखता है कि फटी पड़ी है इस ट्रेन की बॉडी। सामने का प्लास्टिक का सामान गाय के झोंक को भी रोक ना सका और भक्तों के नेकर की तरह फट गया। ट्रेन से लटक रहे झुतरे ऐसे लग रहे हैं कि मानो किसी हाथ वाले रिक्शे की गद्दी किसी तशरीफ की गर्मी से फट गई हो और अंदर भरा नारियल का जूना बाहर निकल आया हो। ट्रेन नीचे से भी घायल हुई है। नीचे लगा लोहे का सामान भी मजबूत गौमाता की टक्कर ने तोड़ डाला। सही कहें तो न जाने किस बात से गुस्साई गाय रोज रोज वंदे भारत को पेल रही है और विकास की हकीकत को रेल रही है। बीजेपी के ड्रीम प्रोजेक्ट की फटी पड़ी है बॉडी और लोग कह रहे हैं कि इससे तो मजबूत होती है मर्सिडीज और ऑडी। फिलहाल ट्रेन के टूटने और पिच्ची होने का यह कारनामा पिछले सत्तर साल में नहीं हो सका था, बस इस काल में ही हो सकता था। इस काल में भक्तों ने सच ही कहा था, मोदी है तो कुछ भी मुमकिन है। इस काल में ये मुमकिन हो रहा है। फिलहाल मज़े बहुत ले लिए, अब खबर को खबर की तरह भी जान लीजिए। चकल्लस में बात कभी-कभी बिगड़ भी जाती है। दोस्तों, गुजरात के वलसाड़ में एक बार फिर से वंदे भारत ट्रेन दुर्घटनाग्रस्त हो गई। जानकारी के मुताबिक घटना वलसाड़ के अतुल के पास हुई, जहां तेज रफ्तार से आ रही ट्रेन को गाय ने हल्के से चूम लिया। इस चुंबन ने वंदे भारत का मेकअप खराब कर दिया और ट्रेन के चेहरे के दुर्रे उड़ा दिए। मजबूत विकास के दावों के सफर पर निकली ट्रेन का अगला हिस्सा अंडुए की फुस्सड़ लकड़ी की तरह टूट गया, टूट गया, टूट गया। ट्रेन के इंजन के पास के निचले हिस्से में भी नुकसान हुआ है। निचले हिस्से का नुकसान बहुत गहरा नुकसान होता है। मालूम पड़ता है कि गाय ने इस ट्रेन की नीचे तक की खबर ली है। कांग्रेस काल की ट्रेनों में ऐसी हिमाकत कोई नहीं कर सकता था। कोई जानवर ऐसी हिम्मत नहीं जुटा सकता था कि वो ट्रेन को टक्कर मार दे, और मार दे तो फिर जानवर का तो पता ही नहीं चलता था। ट्रेन कभी खबरों में आती ही नहीं थी। फिलहाल कोई जान माल के नुकसान की खबर नहीं है। हाँ, बस चेहरा जरूर खराब हुआ है ट्रेन का भी और ट्रेन पेश करने वाले का भी।
दस सेकंड दीजिए तो दो मिनट की बात और बताता हूं। वलसाड में वंदे भारत ट्रेन के साथ ये घटना सुबह करीब आठ बजकर सत्रह मिनट पर हुई और टक्कर होते ही ट्रेन के बारह बज गए। एक्सीडेंट के बाद वंदे भारत ट्रेन तीस मिनट तक रुकी रही। विकास की राह में इतनी देर रुकना किसी गुनाह से कम नहीं, लेकिन गुनाह तो हुआ है, गुनाह तो गाय से हुआ है। इसीलिए पता किया जा रहा है कि गाय किसकी थी, ताकि मां बदौलत केस दर्ज करवा के हर्जाना वसूल सके।